सेमरिया विधानसभा से भाजपा के विधायक KP TRIPATHI और सिरमौर जनपद पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी एसके मिश्रा की हुई वार्ता और विवाद के बीच अधिवक्ता और समाज सेवी वीके माला ने पुलिस अधीक्षक को पत्र लिखा है। श्री माला ने मांग की है कि सेमरिया विधानसभा के विधायक KP TRIPATHI तथा जनपद पंचायत सिरमौर के मुख्य कार्यपालन अधिकारी के आपसी बातचीत की जो ऑडियो वायरल हुई है, उस ऑडियो में बिना काम के ही राशि के भुगतान का जिक्र है। समूचे ऑडियो में बातचीत के बिंदुओं की तथा सिरमौर और रीवा जनपद पंचायतों के अंतर्गत लगभग 150 करोड़ फर्जी व्यय की न्यायिक जांच कराई जाए। आपको बता दें कि रीवा जिले के जनपद पंचायत सिरमौर के मुख्य कार्यपालन अधिकारी एस के मिश्रा तथा विधायक KP TRIPATHI के बीच हुई वार्ता से पूरे जिले में हुई भ्रष्टाचार की कलई खोल कर रख दी है और जनप्रतिनिधियों की कार्यप्रणाली पर भी सवाल खड़ा हो गया है। श्री माला ने बताया कि वायरल ऑडियो के दोनों पक्षों द्वारा स्वीकार कर पुष्टि कर दी गई है। उस वायरल ऑडियो में कई बार मुख्य कार्यपालन अधिकारी बिना काम के पूर्व हुए ग्राम पंचायत की राशि का भुगतान किए जाने का जिक्र किया है, जो गंभीर जांच का विषय है। श्री माला ने बताया कि रीवा जिले के सेमरिया विधानसभा तथा सिरमौर विधानसभा के अंतर्गत आने वाली ग्राम पंचायत में बिना काम के ही राशि आहरण वितरण करने का लगभग 150 करोड़ व्यय किया गया है, जिसमें व्यापक स्तर पर भ्रष्टाचार किया गया है। ऑडियो जारी होने के बाद बीके माला ने सिरमौर सेमरिया विधानसभा में आने वाली पंचायतों की जांच कराकर फर्जी भुगतान की राशि वसूली की मांग की है। आइए आपको सुनाते हैं बीके माला ने पत्रकार वार्ता का आयोजन कर क्या कहा है।
देखिए सोल सोलह आठ दो हज़ार बाईस को एक ऑडियो वायरल होती है। उस ऑडियो वायरल से माननीय विधायक सेमरिया एवं जनपद पंचायत सिरमौर के मुख्य कार्यपालन अधिकारी की आपसी बातचीत के ऑडियो वायरल हुई है। निश्चित तौर से जो घटना हुई है, उस घटना की हम निंदा करते हैं और मुख्य कार्यपालन मुख्य कार्यपालन अधिकारी के जल्दी स्वस्थ होने की ईश्वर से प्रार्थना और कामना करते हैं। न्याय कानून को कोई किसी व्यक्ति को हाथ में लेने का अधिकार नहीं है, परंतु जो ऑडियो वायरल हुई है उस ऑडियो से एक बात प्रमाणित हो जाती है कि ऑडियो की दोनों दोनों लोगों ने पुष्टि की है। मुख्य कार्यपालन अधिकारी जनपद पंचायत सिरमौर और साथ में माननीय विधायक सेमरिया के द्वारा जो बातचीत हुए हैं उसमें ऑडियो की पुष्टि हो गई है, परंतु ऑडियो के बातचीत के जो अंश हुए हैं उसमें कई बार इस बात का जिक्र है कि आपके आदमियों को राशि भुगतान कराया गया है, बिना काम के राशि का भुगतान हुआ है। निश्चित तौर से यह ग्राम पंचायतों में सेमरिया विधानसभा और सिरमौर विधानसभा के अधिकतर ग्राम पंचायतों में व्यापक स्तर में भ्रष्टाचार है। लगभग 150 करोड़ की लागत जो हमने आकलन की है, इसलिए कि पूर्व में हमने ग्राम पंचायतों को लेकर एक आवेदन लगाया था, जिसकी जानकारी हमें सूचना के अधिकार में सिरमौर से मुख्य जिला पंचायत रीवा के द्वारा समस्त जनपदों को देने के लिए पत्र पत्राचार किया गया था। इसकी कॉपी हमारे पास है, फाइल हमारे पास है। हम कई बार इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि सिरमौर सेमरिया में व्यापक स्तर में भ्रष्टाचार है। माननीय विधायक सेमरिया और मुख्य कार्यपालन अधिकारी के द्वारा जो ऑडियो में बातचीत हुई है, बातचीत में कई बार इस बात का जिक्र हो रहा है कि आपके आदमियों को भुगतान किया गया, बिना काम के भुगतान हुआ है। मुख्य कार्यपालन अधिकारी यदि यह कह रहे हैं कि बिना काम के आदमियों का भुगतान करना निश्चित तौर से अपने आप में संदेह पैदा करता है। क्या किसी के कहने पर कोई अधिकारी बिना काम के राशि का भुगतान कर देगा? यह अपने आप में एक प्रश्न खड़ा होता है। जनप्रतिनिधि कोई भी कुछ बात बोलता, जनप्रतिनिधि, मीडिया, सामान्य जन जन व्यक्ति यदि कोई बात हो किसी बात को लेकर चर्चा करते हैं तो अधिकारी को बिना राशि, बिना काम किए हुए भुगतान होना निश्चित तौर से एक अपराध की श्रेणी में आता है। पूर्व में भी कई बार यह व्यापक स्तर में भ्रष्टाचार की सिरमौर सेमरिया से आवाज़ बुलंद होती रही है।
ये जो दस्तावेज आपके पास है का भी आपने कार्रवाई की।
देखिए, सिरमौर और सेमरिया के अंतर्गत अधिकतर ग्राम पंचायतों में पीसीसी रोड व अन्य विकास कार्य के जो मध्य प्रदेश सरकार की या अन्य एजेंसियों के द्वारा राशि प्रदान की गई थी, उसका भौतिक सत्यापन किया जाना उचित होगा। हमने कई बार निवेदन किया कि स्थल में जो काम के लिए सरकार ने राशि दी है, उन राशियों का सदुपयोग, उन राशियों का कार्य का मूल्यांकन, भौतिक सत्यापन, आकेक्षण किया जाना चाहिए। परंतु आज तक उन ग्राम पंचायतों में राशि आहरण वितरण हो गई है, परंतु उनका भौतिक सत्यापन नहीं हुआ। यदि भौतिक सत्यापन हो जाए स्थल का, तो निश्चित तौर से वहाँ व्यापक व्यापक भ्रष्टाचार के रिकॉर्ड होंगे। हम पड़री, राजगढ़, दुलहरा, सिरमौर, सेमरिया या ये तो आंशिक हैं, इसी प्रकार बहुत सारी ग्राम पंचायतें सिरमौर सेमरिया की हैं जहां व्यापक स्तर में भ्रष्टाचार हुआ है। लगभग 150 करोड़ के भ्रष्टाचार हुए हैं। हम इसकी न्यायिक जांच की मांग कर रहे हैं। देखिए, निश्चित तौर से भ्रष्टाचार हुआ है और इस भ्रष्ट इस भ्रष्टाचार में भ्रष्टाचार के कारण ही ये बातें सामने आई हैं। किसी के व्यक्तिगत कोई की दुश्मनी संभवतः नहीं हो सकती, पर यह मामला, पूरा मामला जब आप ऑडियो सुनते हैं, ऑडियो को देखते हैं और समझते हैं, तो मुख्यतः यह भ्रष्टाचार से प्रेरित है। हम इसकी जांच की मांग कर रहे हैं और न्यायिक जांच की मांग कर रहे हैं और आपके माध्यम से और इस पत्र को हम आर्थिक अपराध अन्वेषण ब्यूरो को भी देंगे, पुलिस महानिदेशक आर्थिक अपराध अन्वेषण ब्यूरो, पुलिस अधीक्षक आर्थिक अपराध को कल निष्ठ छुट्टी समाप्त हो रही है, वर्किंग है, उसी में हम इस पत्र को जारी करेंगे और साथ में न्यायिक जांच की मांग कर रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट से मांग कर रहे हैं कि इस पूरे प्रकरण की यदि सीबीआई जांच हो सके, स्टेट गवर्नमेंट है, सीबीआई जांच नहीं हो पाएगी संभवतः, पर इसकी न्यायिक जांच होनी चाहिए ताकि इससे पर्दा उठ सके कि आखिर इस वीडियो में जो संवाद हुआ है, जो बातचीत हुए हैं, वो किन कारणों से हुए हैं और ग्राम पंचायतों के भौतिक सत्यापन आखेक्षण होने चाहिए कि।